Maharashtra में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। उससे पहले Bjp और एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना के बीच खटास देखने को मिल रही है। ताजा मामले में एकनाथ शिंदे की शिवसेना ने 13 जून को अखबारों में एक विज्ञापन दिया था, जिसका शीर्षक Modi for India, Shinde for Maharashtra था। इस विज्ञापन में एक सर्वे का हवाला देते हुए शिंदे को मौजूदा डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस की तुलना में सबसे अधिक पसंदीदा दिखाया गया है। इस विज्ञापन ने महाराष्ट्र की राजनीति में गर्म हवा को जन्म दिया। लिहाजा 14 जून को महाराष्ट्र के अखबारों में एक और विज्ञापन छपा। इसमें पीएम नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को एक साथ दिखाया गया। इसके अलावा सीएम एकनाथ शिंदे और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस को एक साथ दिखाते हुए दोनों ही नेता को राज्य के विकास के चेहरे के रूप में दिखाया गया। सबसे अहम बात यह है कि शिंदे खेमे के सभी मंत्रियों को इस एड में जगह दी गई। वहीं एनसीपी नेता अजीत पवार ने तंज कसा और कहा कि मैंने आज तक अपने राजनीतिक जीवन में इस तरह का विज्ञापन नहीं देखा जो आज के अखबारों में देखा। विज्ञापन में पीएम मोदी और सीएम शिंदे की फोटो थी। वो कहते हैं कि वे बाला साहब ठाकरे के सैनिक हैं, जबकि विज्ञापन से बाला साहब ठाकरे की तस्वीर गायब थी। दूसरी ओर उद्धव ठाकरे की शिवसेना के नेता संजय राउत ने भी निशाना साधा और कहा कि गलती से किसी विज्ञापन में ऐसा हो गया होगा। अगर हम में कोई मतभेद होते तो हम एक साथ क्यों बैठते? इसमें शिंदे को बड़ा बनाने के बारे में नहीं सोचा गया था। इस बीच कांग्रेस का कहना है कि विज्ञापन में दिखाए गए आंकड़े झूठे हैं। हाल ही में एकनाथ शिंदे गुट ने अपने मंत्रिमंडल का विस्तार किया है। इसके लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी हाल ही में महाराष्ट्र का दौरा भी किया था।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.